नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand police के अड़सठ सौ जवानों की जा सकती है नौकरी। Jharkhand police में 2017 में बहाल अड़सठ सौ जवानों की नियुक्ति पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं। बता दें, हाई कोर्ट से जारी एक आदेश के मुताबिक पुलिस मुख्यालय ने 2017 में बहाल सभी जवानों को नोटिस भेजकर बताया है कि उनकी नियुक्ति हाई कोर्ट के अंतिम निर्णय से प्रभावित होगी। उन्हें अपने पक्ष में कुछ भी कहना है तो वे जवानों की सूची के साथ पुलिस मुख्यालय को अवगत कराएं ताकि ससमय हाई कोर्ट में उनका पक्ष रखा जा सके। बता दें, पुलिस मुख्यालय ने जवानों को यह नोटिस सभी जिला के एसएसपी, एसपी इकाई प्रमुख के माध्यम से तथा समाचार पत्रों में जारी विज्ञापन के माध्यम से जारी किया है। बता दें, सिपाही बहाली के लिए 2015 में विज्ञापन संख्या चार 2015 निकला था, जिसके तहत 2017 में अड़सठ सौ जवान बहाल किए गए थे। मौसम विभाग के अनुसार 12 सितंबर को झारखंड में भारी बारिश होगी। बता दें, राज्य के देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहेबगंज, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा और सरायकेला खरसावां में भारी बारिश का असर दिखेगा। इसे लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। झारखंड के 24 निजी अस्पताल आयुष्मान योजना से जुड़े। राज्य सरकार ने 24 निजी अस्पतालों को आयुष्मान भारत योजना से जोड़ दिया है। बता दें, इससे संबंधित अधिसूचना जारी कर दी गई है। स्वास्थ्य विभाग से मिली जानकारी के अनुसार रांची जिला के छः, हजारीबाग के पाँच, देवघर के तीन, पूर्वी सिंहभूम के दो, रामगढ़ के दो, सिमडेगा के दो, गोड्डा के एक, धनबाद के दो अस्पताल शामिल हैं। गौरतलब है कि राज्य में आम आदमी को बेहतर चिकित्सा सेवा मुहैया कराने के लिए सरकार निजी अस्पतालों को आयुष्मान भारत योजना से जोड़ रही है। यूजी नीट परीक्षा आज। यूजी नीट 2021 की ऑफलाइन परीक्षा रविवार 12 सितंबर को होगी। बता दें, झारखंड के चार जिले रांची, बोकारो, जमशेदपुर और हजारीबाग में परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। इस परीक्षा में राज्य भर के करीब तीस हज़ार परीक्षार्थी शामिल होंगे। आपको बता दें कि कोरोना महामारी के बीच इस ऑफलाइन परीक्षा का आयोजन कोरोना गाइडलाइन का पालन करते हुए किया जाएगा। 2017 में बहाल जवान धैर्य रखे, पुलिस मेंस है उनके साथ। Jharkhand police मेंस एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष राकेश कुमार पांडे ने वर्ष 2017 में बहाल सभी जवानों को धैर्य रखने को कहा है। उन्होंने कहा है कि उनके साथ Jharkhand police मेंस एसोसिएशन खड़ा है। उन्होंने ऐसे सभी जवानों से अपने शाखा के माध्यम से पुलिस मेंस एसोसिएशन कार्यालय को अपनी सूचना भेजने को कहा है। Jharkhand police मेंस एसोसिएशन सबसे सुझाव देने के बाद संघ की ओर से अदालत में सूचना आदेश देगा और आग्रह करेगा कि सुनील टुडू बनाम झारखंड सरकार व अन्य वाली याचिका को खारिज की जाए। उनके जवानों ने चार साल तक अपनी सेवा दे दी है।
अठारह व उन्नीस सितंबर को रांची में रहेंगे तेजस्वी यादव। बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष राजद नेता तेजस्वी यादव 18 सितंबर व 19 सितंबर को रांची में रहेंगे। बता दें, उनके स्वागत पर होने वाली तैयारियों की समीक्षा के लिए शनिवार को राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश कार्यालय में प्रदेश अध्यक्ष अभय कुमार सिंह की अध्यक्षता में एक बैठक हुई। बैठक में यह निर्णय लिया गया कि उन्नीस सितंबर को हरमू रोड स्थित कॉर्निवाल हॉल में राजद नेता तेजस्वी यादव के सम्मान में भव्य स्वागत समारोह को लेकर राजद गंभीर है। प्रधानमंत्री आवास योजना में घर बनाने को मिल सकते हैं चार लाख रुपए। झारखंड विधानसभा की प्राकलन समिति ने राज्य में प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत घर बनाने के लिए चार लाख रुपए देने की अनुशंसा की है। एक दिन पहले समिति के सभापति दीपक बिरुआ ने मानसून सत्र के अंतिम दिन प्राकलन समिति का प्रतिवेदन सभा पटल पर रखा था। बता दें, झामुमो विधायक दीपक बिरुआ ने बताया कि हर वस्तु की कीमत बढ़ी है, बालू, सीमेंट, ईंट, गिट्टी महंगे हुए हैं। इस कारण ग्रामीण क्षेत्रों में प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत बन रहे घरों की लागत बढ़ गई है। झारखंड के मेडिकल कॉलेजों में एमबीबीएस करने पर राज्य में देनी होगी तीन वर्ष की अनिवार्य सेवा। झारखंड में मेडिकल कॉलेज से एमबीबीएस करने वाले विद्यार्थियों को राज्य में तीन वर्ष की अनिवार्य सेवा देनी होगी। साथ ही दस साल तक राज्य में सेवा देने की सहमति प्राप्त होने पर पीजी कोर्स में पंद्रह प्रतिशत सीटें आरक्षित की जाएगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इसका प्रस्ताव तैयार करने का आदेश दिया है। बता दें, मुख्यमंत्री तेरह सितंबर को इसकी समीक्षा करेंगे। मुख्यमंत्री मोबाइल ऐप आधारित ऑनलाइन समेकित एंबुलेंस सेवा प्रदान करने की व्यवस्था की प्रगति की भी समीक्षा करेंगे। रांची में होने वाले हैं अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच। रांची वासियों को इंडियन प्रीमियर लीग के बाद अब एक बार फिर विजय हजारे ट्रॉफी में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खिलाड़ियों के मैच और रोमांच का आनंद उठाने का मौका मिलेगा। बता दें, इस टूर्नामेंट में टीम इंडिया के कई पूर्व व वर्तमान खिलाड़ी भाग लेंगे। टूर्नामेंट की मेजबानी झारखंड राज्य क्रिकेट संघ की सौंपी गई है। अभी इसकी तिथि की घोषणा नहीं की गई, लेकिन माना जा रहा है कि टूर्नामेंट नवंबर में होगा। झारखंड में सात नए केस मिले हैं, जो रांची से तीन, पूर्वी सिंहभूम से एक, पश्चिमी सिंहभूम से दो, लातेहार से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ अट्ठाईस है। भारत में इकतीस हज़ार दो सौ सतासी नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख अस्सी हज़ार चार सौ अंठावन है। पलामू में पुलिस पर ग्रामीणों का हमला। पलामू जिले के नक्सल प्रभावित मनातू थाना क्षेत्र के सिमरी में ग्रामीणों ने शुक्रवार की शाम थाना प्रभारी के वाहन पर हमला कर दिया। इस हमले में थाना प्रभारी पंकज कुमार समेत पुलिस के चार जवान व एक महिला जख्मी हुई है। बता दें, हमलावर ग्रामीण ने थाना प्रभारी का मोबाइल भी छीन लिया है। साथ ही थाना प्रभारी को बंधक बनाने का प्रयास करने के लिए उन्हें कुछ दूर जंगल में ले गए। जानकारी के अनुसार थाना प्रभारी न्यायालय के काम से वापस मनातू लौट रहे थे। इसी क्रम में ग्रामीणों ने पुलिस वाहनों को वन विभाग की गाड़ी समझकर हमला बोल दिया।
रांची में 250 लोगों को बुलाया जाएगा ड्राइविंग टेस्ट के लिए। रांची जिले में ड्राइविंग टेस्ट देने वालों की संख्या बढ़ा दी गई है। बता दें, कोरोना के कारण फिलहाल 200 लोगों को ही ड्राइविंग टेस्ट के लिए बुलाया जा रहा था, लेकिन इसकी संख्या बढ़ाकर 250 कर दी गई है। अब 250 लोग एक दिन में ड्राइविंग टेस्ट में शामिल हो सकेंगे। बता दें, 200 लोगों को ही बुलाए जाने के कारण अगले एक महीने तक का स्लॉट बुक हो गया था। लोगों की परेशानी को देखते हुए अब इसकी संख्या बढ़ा दी गई है। कस्तूरबा स्कूल की छात्राएं फेलोशिप कार्यक्रम से जुड़ेंगी। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से पास छात्राओं को फेलोशिप कार्यक्रम से जोड़ा जाएगा। बता दें, छात्राओं के सर्वांगीण विकास और सशक्तिकरण के लिए जिला प्रशासन की ओर से यह प्रयास किया जा रहा है। इसे लेकर जिला प्रशासन और एनजीओ उगम एजुकेशन फाउंडेशन के बीच एमओयू किया गया। बता दें, एमओयू पर जिला प्रशासन की ओर से एसडीपीओ कौशल किशोर और उगम एजुकेशन फाउंडेशन की निदेशक लोपा गांधी ने हस्ताक्षर किए। इस अवसर पर उपायुक्त छवि रंजन भी मौजूद थे। किन्नरों ने प्रदर्शन कर सरकार से मांगी सुविधाएँ। रांची में किन्नरों ने अपनी मांगों को लेकर शनिवार को अल्बर्ट एक्का चौक पर प्रदर्शन किया। शहर में पहली बार इस तरह का प्रदर्शन किया गया। बता दें, प्रदर्शन में शामिल लोग सरकार से अपने समाज के लोगों के लिए सुविधाएँ देने की मांग कर रहे थे। सभी झंडे, बैनर और तख्तियों के साथ प्रदर्शन किया, ढोल बजाया और नृत्य भी किया। रेमडेसिविर कालाबाजारी। रेमडेसिविर कालाबाजारी केस में होटवार जेल में बंद राजीव सिंह को ठगी के आरोप में दर्ज केस से रिमांड कर लिया गया है। बता दें, रेमडेसिविर केस की जांच कर रही एसआईटी ने राजीव सिंह के खिलाफ डोरंडा थाने में केस दर्ज कराने के बाद साक्ष्य के रूप में ऑडियो क्लिप पुलिस को सौंपा था। केस की जांच के दौरान एसआईटी को राजीव सिंह के मोबाइल से कुछ ऑडियो क्लिप मिले थे। इसके आधार पर एसआईटी को इस बात की जानकारी मिली थी कि राजीव सिंह खुद की पहचान छिपाकर खुद को कभी डीआईजी तो कभी पुलिस अफसर बताकर लोगों को फोन कर उनके काम करने को कहता था। इटखोरी ग्रिड का इसी माह उद्घाटन। डीवीसी के साथ लगातार हो रहे विवाद को देखते हुए झारखंड ऊर्जा विकास निगम द्वारा डीवीसी कमांड एरिया में अपना नेटवर्क बिछाया जा रहा है। बता दें, इसका काम अपूर्ण हो गया है। इसका उद्घाटन सितंबर में ही मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन करेंगे। इसकी तैयारी ऊर्जा संचरण निगम लिमिटेड में शुरू कर दी गई है। लाइन की टेस्टिंग प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। निगम ने इसकी टेस्टिंग के लिए एसआरएलडीसी को पत्र लिखा है। रांची में लंगूरों का आतंक। रांची जिले के कांके प्रखंड के पिठोरिया थाना क्षेत्र के पुसू पहाड़ के आसपास के क्षेत्रों में इन दिनों जंगली लंगूरों ने आतंक मचा रखा है। बता दें, पिछले एक सप्ताह में लंगूरों ने कई लोगों को काट कर जख्मी कर दिया। कई घायलों का इलाज रिम्स में चल रहा है। इससे इलाके में भय का माहौल बना हुआ है। वहीं वन विभाग की टीम लंगूर को पकड़ने में जुटी है।
झारखंड चेंबर चुनाव को लेकर नामांकन प्रक्रिया शुरू। झारखंड चेंबर चुनाव के सत्र 2021-22 को लेकर शुक्रवार से नामांकन शुरू हो गया। बता दें, पहले दिन एक सदस्य ने नामांकन दाखिल किया है। तेरह सितंबर तक नामांकन करने की अंतिम तिथि है। वहीं नामांकन वापसी की अंतिम तिथि सोलह सितंबर तक है। बता दें, चेंबर की संतावन वर्षीय आम सभा पच्चीस सितंबर को होगी। आम सभा चेंबर भवन में होगी। आम सभा वर्चुअल मोड में भी होगी, जबकि 26 सितंबर को चुनाव की तिथि तय है। वहीं चुनाव पदाधिकारी ललित केडिया ने कहा कि पहले दिन एक सदस्य ने नामांकन दाखिल किया है। झारखंड के इकसठ मदरसों को मिलेगा अनुदान, जैक की मंजूरी। राज्य सरकार के फैसले के बाद इकसठ मदरसों को अनुदान मिलने का रास्ता साफ हो गया है। बता दें, जैक बोर्ड की शुक्रवार को हुई बैठक में जिलों से भेजी गई मदरसों की जांच रिपोर्ट पर विचार किया गया। रिपोर्ट के अनुसार अगर मदरसा मान्यता की शर्त पूरी करते हैं तो उसके आधार पर उन्हें अनुदान भी दिया जा सकता है। कुख्यात अपराधी खोस्तर अंसारी समेत तीन लोगों को गढ़वा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, खोस्तर अंसारी ने भारतीय पब्लिक कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवाद नामक संगठन बना रखा था। वह क्षेत्र में लोगों से लेवी वसूलने, अपहरण समेत अन्य आपराधिक घटनाओं को अंजाम देने में लगा था। गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने इन्हें गिरफ्तार कर लिया है। इसके पास से दो कट्टा, एक पिस्टल, कारतूस समेत अन्य सामान बरामद किए गए हैं। इसे पुलिस की बड़ी उपलब्धि मान रही है। धन्यवाद।